फहीम एडुकेशनल पब्लिशर्स दा डिवोटिट विद पैशन सबक नमबर एक हम्द हम्द वो नजम है जिसमें अला ताला की तरीफ बियान की जाती है इस हम्द में हम अला की बनाई चीजों के बारे में पढ़ेंगे ये तमाम चीजें अला ताला की अता करदा नेमत है और अला ताला की शान बियान करती है आये हम्द पढ़ते हैं ऐ हुदा ऐ हुदा तू है सबसे बड़ा ये जमी आस्मा और दोनों जहां खूब सूरत शजर मीठे मीठे समर फूल की पतिया ननी सी तितलिया नहर चलती हुई नदी बहती हुई पानी तलाब में मचलिया आब में चांद तारे सभी रोशनी चांदनी सब तेरी शान है मेरा इमान है आये अब हम एहम अलफाज के मानी पढ़ेंगे शजर द्रक्त समर फल तलाब पानी का वड़ा खोज आब पानी प्यारे बच्चो अब हम मश्क हल करते हैं जुज अलित दर्ज़ेल सवालात के जवाबात लिखें सवाल नमर एक जमीन और आस्मान का माली कौन है जवाब अल्लात अल्ला सवाल नमर दो सारी दुनिया किस ने बनाई जवाब अल्लात अल्ला ने सवाल नमर तीन सात्में शेर में चांदनी का जिकर है चांदनी का तलुक किस से है जवाब चांद से जुजबे मिसाल के मुताबिक वहत लफ्ज को जमा से मिलाएं मचली मचलिया तितली तितलिया नदी नदिया रोश्नी रोश्निया जुजजीम मिसाल के मुताबिक हरूफ जोड़ कर लफ्ज बनाएं अलिफ मदा सीन मीम अलिफ नुन गुना आस्मा के बाओ बे कूम ते अलिफ लाम अलिफ बे तलाब स्वात बाओ रे ते सूरत जुजदाल नदिया नदिया चार ऐसे लफ्ज चुन कर लिखें जिनके आखिर में अलिफ है नमबर एक खुदा नमबर दो मेरा नमबर तीन बड़ा नमबर चार मीठा प्यारे बचों आपने इस नजम को जुबानी याद करना हैं और अपनी क्लास में सुनाना हैं अगली दफा हम सबक नमबर दो करेंगे और उसकी मश्क खाल करेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिए भी मीठीतो करेंगे यारे यू fino आपनी अस च्टेस्टेट को में संची आमरस्सों मुट्ड आफाव्टान प्र Bj